तो युवक कांग्रेस चुनाव के परिणाम आने के बाद युवक कांग्रेस नेता ने पुनर्मतगणना की मांग की है। न्यायाधीश की नौकरी छोड़कर राजनीति के क्षेत्र में कदम रखते हुए मनेंद्रगढ़ जिला युवक कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव लड़ने वाले पूर्व न्यायाधीश वेंकटेश सिंह ने पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व को पत्र लिखकर रिकाउंटिंग की मांग की है। वेंकटेश का आरोप है कि मैंने सत्रह हजार मेंबरशिप करवाई थी, मेरे दस हजार मत जो है वो निरस्त किए गए हैं। वेंकटेश प्रसाद के कैबिनेट मंत्री टीएस सिंहदेव के समर्थक हैं। मनेंद्रगढ़ जिला युवक कांग्रेस के चुनाव में वेंकटेश को सात हजार एक सौ पैंतालीस मत मिले थे। वहीं विजय प्रत्याशी हफीज मेमन को सात हजार एक सौ छिहत्तर मत मिले हैं, जिसमें से इकतीस मतों की बहुत ही कम अंतर से हार जीत का फैसला हुआ। वेंकटेश सिंह ने बताया कि जिले में कुल सैंतीस हजार से लगभग दस हजार मेंबरशिप निरस्त किए गए हैं, जिसके संबंध में उन्होंने अपीली अधिकारी के समक्ष अपील की है और फिर से मतों की जांच करने का निवेदन हाईकमान और अपीलीय निर्वाचन अधिकारी से किया है। इस तरह से इतनी भारी संख्या में मत मेंबरशिप निरस्त किए जाने से युवा कार्यकर्ताओं का मनोबल गिरता है।
इसका मतलब यह है कि हमारे लगभग दस हजार वोट स्क्रूटनी में कट गए तथा रिजल्ट में जिस अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के मध्य 31 वोट का अंतर है। तो पर, जहां पर मेरी बस यह मांग है कि कि जहां पर परिणाम में इतना मतों का इतना कम अंतर है तो मेरी यह हाई कमान से मांग है कि एक बार पुनः सभी जो भी मेंबरशिप हुई है और जो मत डाले गए हैं उनकी री स्क्रूटनी एवं रीकाउंटिंग होनी चाहिए, जिससे जो हमारे युवा कार्यकर्ता हैं जिन्होंने पूरे एक महीने इतनी मेहनत की, बीच धूप में इतनी मेहनत की, वो हतोत्साहित ना हो, परिणाम जो है वो पूरा रिजल्ट जो है फेयर और अच्छी तरह आना चाहिए। इसके लिए पुनः एक बार रिकाउंटिंग की मैं मांग करता हूं। मैं यह मैं यह भी मांग करता हूं कि मैं पूरे chattishgarh के लिए नहीं मांग कर।